पॉली सांचा ट्रांस्वर्स मदलो बदलेयान मदलो रैकेट पईशांचे एक्षेंजेस त्यातली दलावी या संदरबात लो संपूर्ण ट्रांस्क्रिप्ट सहीत एक रिकोट हा पत्तालीन पॉलीस महा संचालक शी सुबोट जैस्वाल यानी साधर केला होता तेमाचा कमिशनर इंटलिजेंस चा थुँ तो रिकोट मानानीय मुख्य मंत्रां कड़े केला होता तो रिकोट मुख्य मंत्रां कड़ना गुरुह मंत्रां कड़े गेला हाले तेचा हो उखली ही पुर्ची कारवाई जाली नहीं सुबोट जैस्वाल यान्चा सारका एक प्रामाणिक अधिकारी महाराष्ट्रा सोडून केंद्रीय सेवे मदे इतका भयानक सग प्रकरण प्रापर चैनल नी रेकोट वर आणून मुख्य मंत्रां कड़े साधर केलिया नंतर तेची साधी इंकोईरी देखिये त्यावे शास्नाने लवली ने अले मुला थेजेके प्रकरण होत या मदे महाराष्ट्राचा इंटलीजन्स ला फार मोट बदल्यांचा रेकेट ये चाललाई काई दलाल पईशे खाता है अले तेचा मुले वारमवार गुरुह मंत्राचा नावेता है तेचा ओफिस्चा नावेता है ये गोश्ट लख्षात आले मंत्र थ्रू प्रॉपर चैनल तेमाचा कमिश्नर इंटलीजन्स रश्मी शुकला याननी बीजीन ना तेचा संदर बतला रिपोर्ट साधर केला अटे बीजीन्स चा माध्यमात्न ACS होम तेमाचे ये ACS होम चे बकायदा सरवोच्य नयलाच्या निर्णया प्रमाडे निर्देशा प्रमाडे परवांगे गयों काई फोन तेन्नी सर्वीलन्स वर लाओ अडि त्या फोन मदन जेकाई बाहर पढ़ला ते धक्कादायक होता अडि मुण तो रिपोर्ट साधर दला दुरदेवाची गोष्ट अशिया कि ता रिपोर्ट वर कारवाई जाली सराई ततकालीर कमिश्नर इंटलिजन सी येंचा वरस कारवाई जाली तेन्ना पदवर्ण दूर करना ताला साधा ओफिसे तन्ना मिवन असा प्रत्न करना ताला ते दिकिला अथा केदराची शेवेच चाल्ले गिले आणि त्या रिपोर्ट मदे जैंची नाव आली होती त्यातले बहुतांचे लोकाना त्यातले ठिकाणी पदस्थापना भियाँ पोलिस मदे आली मोम परंवीर सींग येंची लावेला आरोप हाँ पहला आरोप नहीं मैं आपता मानानिय पवार सेवांची प्रेस कॉन्फरंस देकिल भगितली आली त्यास बड़ाले कि तैन्ची बदली हो तसले आमळे तैन्नी आरोप लावला पड़ सुभो जेस वालांची तर बदली नवती रश्मी शुकलांची बदली नवती तैन्नी पुरावेचा आधारावर या सरकार करे जो रिपोर्ट साधर केला होता त्यास बड़ी या संद्रबातली उचीत करवाई जली अस्ती तर मलास वटते कि आज ही वेड या डिकाणी आली नस्ती आज करमंजे पवार सेबांची प्रेस कॉन्फरेंस आकली आनोंतर मला खुड़ो आश्चेरे रिखिल वाटलो पड़ मी तरने दोज देना आम्ये या सरकारचे निर्माते तेया अले तेमे निर्माते आन्दा आपलो सरकार कसे वागलो तरने ते डिफेंड करणे ची भूमी का ही तेडिकाणी घ्यावी लागते टैन्नी जाब है साङीतला कि वाजे यानना परंवीर शिंग याननी गैतला खर जल्घ परंवीर शिंग यंची समिति त्या डिकाड़ी होती तैया समित्य में गलुक होते त्या समिति निर्णे गैतला आणे वाजे ना रीईन स्टेट केलो जैना वी कंसे तह चीना, एकका फ्रिशस्क्रालिक केया है। तर सग्गया महत्वा चा केसेस या तैंचास करें तया डिकाडी देनेत आला है सरकार चाहाचिरवाणा शिवाध आला है माजस पष्टमातो साहे होए पवार साहे मन्ता ते अर्द सकते है ते खरज है कि परमवीर सिंग यांचाच कमिटी ने वाजे यानना तेया डिकाणी तेनचा सस्पेंशन कैंसल करून पदावर घेतलो पन तेशा पुर्च वाक्य ते विशरले कि मुख्य मंत्रयांचा आनी गुरुह मंत्रयांचा आशिर्वादाने आडि दिर्देशाने हे काम परम्विर सिंग अननी केलो आडि मुणनाच एपियाए दर्जयाचा वेक्ती हाँ तेया ठिकाणी इतक्या महत्वाच्या पदावर गेला अडि तेया महत्वाच्या पदावर तेया ठिकाणी तेननी काई केलो है आपन सगेनी बगितलो दूसरा मानानी या कवार से बस मनाली क्या ता या घटनेची चवकशी मात्वाच गुष्टाशी ये चवकशी केवल परमविर सिंगां ची के या घटने ची बन्जे फकत परमविर सिंगां ची के गुरूह मंत्राशी रेकी अनेक वर्षा पुर्वी रिटायर जाले ले डीजी के करूशक्ता था कश्या प्रकारे के करना रहे अडि मुझून मलास वट्ट के आज या सरकारला वाचावुणया करता पवार सहबान्मी जीकाई प्रेस कॉन्फरेंस गेतली तेच्या मुदे केवर विंडो ड्रेसिंग जाला अडि सत्या पस्न दूर जानेल चाप्रेद हा त्या माध्यमात्म जाला है आमचो स्पष्टम होते है परम मीर सींग यान्नी लेडेलो जे पत्रा है या पत्रा मदे मी मुख्यमंत्रान ना सांगितला मी उपमुख्यमंत्रान ना सांगितला ना मी पवार सहबानना ही सांगितला आसा क्लियर मंटला है यह संदरात मुख्यमंत्री का बोल अपले उपमुख्यमंत्री का बोल अपले आले सग्यात महतो आच त्याननी जो SMS कि माना WhatsApp चाट जी काई असे ही ते पत्रामादे जे मेंशन के लाए तो एक प्रकारचा irrefutable evidence है आले तेचा मोने तेचा कड़े ते दुरलक्षे करूं कसा साले एका ता पुरावा घटने नंतर जन्दरेट जाला आफे तर विगे बोठता है पन तेचा बदली चा आधी चा असा जर पुरावा तेद आख़ो दस्तिल तर तेचा कड़े दुरलक्षे करन बन्जेक पापावर पाउरूर डाईले सारकाए आड़ोना आमची मागडिये स्पर्ख्त मागडिये या संदरबातली जवाबदारी फिक्स जाली स्पाईजे आणि या प्रकरनाची चाउपशी जो परियंत प्रकरनाची मागडिये या पादावरे फोजशकल ने शक्यज़ नहीं तेवा गुरुह मंत्रेयांचा राजी नामा घ्योन ही इंकवारी केली पाई खरतर आपता गुरुह खाता कुण चालाउतल हाई आमचा समः प्रश्ना है है करन जा प्रकारे सभा ग्रोह मदे ग्रोह विवागाचा चर्चे वर ग्रोह मंत्रें चायवजी अनिल करप साहब स्किफेन कर दोते आणी उठेते राष्ट्रवाद इतना बॉल्ड चाल्लाज है कि शिवसेलेचा इंटर्फियरंस हाँ मुठे प्रमानात है तेमारे हीस प्रच्त धालो पाईजी कि नेमक्या या नियूक्त्यान मदे भूमी का कुणाची है अजुनेक बलास वट्टे की प्रच्नाच उत्तर इवेंचुली एनाय द्यूशकेल कि मा जी कई जाच एजन्सिया ती द्यूशकेल पणि यह जाए यह उड़या गाड़या सचिन वाजे कड़े मिया लिया या तले कही गाड़या गिल्या सहाथ महिने आतो कोण-कोण वापरत होतो कोणी मोठे लोगों वापरत होते का तैसा काई कलेक्शन है या ही संदर्बा जी कई जाच एजन्सिया है सवकशी एजन्सिया है तैनी तैस अंदर्बाद थोड़ी सवकशी केली पाई जे असा हमसम होता है भारती जन्ता पक्षा ने आज आंदोलों सुरू केला है अले जो करें तो महाराष्टराची प्रतिमा मलीन करना रहे जे कार्या है यातनो गुरुह मंत्रयां चा राजिनामा आणि या प्रक्रणाचा छड़ा लगत नहीं तो परिंत या अंदोलों सुरूराईल असा इशारा दिखिल आमचे अध्यक्षण चंदरकान दादा पाटी लेनी दिलाए आज हम सभी जानते है कि परमवीर सिंग मुंबई के एक सीपी इन्हों ने जो लेटर भेजाए जो पत्र भेजाए और एंटिलिया बॉम केस में वाज़े इनकी अरेस्ट के बाद जिस प्रकार से घटनाए घटी है उसके चलते महाराटर की सरकार पर एक सवाल या निशान खड़ा हुआ है लेकिन फोर्म डिपार्टमेंट के कारोबार पर प्रश्ण उपस्वित करने वाले परमवीर सिंग ये पहले व्यक्ति नहीं है इससे पहले महाराटर के सरविम डीजी जो भी डीजी सियाएसेफ है शिस बोट जैसवाल जी इन्होंने फोर्म डिपार्टमेंट में होने वाली रिश्वत खोरी अफ्ता खोरी और तबादलों में होने वाली दला ली इसके उपर एक एक एक्स्टेंसिव रिपोर्ट ये मानमिया मुख्य मंत्री जी को हैंड ओर किये जिस समय ये ध्यान में आया था कि बड़े पैमाने पर पैसे का लेंदें ट्रांसफर्स में हो रहा है और कुछ दलाल ये सरकार के कुछ लोगों के साथ मिलकर और गुरुह मंत्रा लेके भी गुरुह मंत्री के कारह लेके भी और गुरुह मंत्री जी का नाम लेकर भी इस परकार से पैसे का लेंदेन कर रहे है उस समय की कमिशनर इंटलिजन्स श्रीमती रश्मिश शुकला इन्हों ने ये बात दीजी साब के ध्याम में लाकर दी बीजी साब ने बकायदा नियम के अनुसा इसमें एक रिपोर्ट तयार करके उस समय के ACS होम इनको इसकी जाज करने के और जाज करने के लिए कुछ लोगों के टेलिफोन्स सर्विलन्स पर रखने की पर्मिशन मांगी ACS होम ने कानूनन वो पर्मिशन दी और उस पर्मिशन के बाद इतने बड़े पैमाने पर इंटरसेप्शन हुआ और जिसमें बहुत बड़े पैमाने पर रिश्वत खोरी पैसे के एराफेरी ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए बड़ी दलाली इसके सारे एविडंस सबूत ये सामने आए उन सबूतों के आधार पर CY ने रिपोर्ट तयार की डीजी साम ने उस रिपोर्ट को थू एस ये ये मानालिया मुख्य मंत्री जी को दिया होना तो यह चाहिए था कि उसका serious provisions लेकर मानालिया मुख्यमंत्री जी ने उसके उपर committee set up करके और उसका परदाफाश करने के आवशक्ता थी उसके जगह मुख्यमंत्री जी ने वो report गुरोह मंत्री जी को share की और उसके बाद Commissioner Intelligence को अपने पद से अटाया गया और आश्चरे की बात ये हुई कि डीजी के उपर सुबोज जैस्वाल जी के उपर ये दबाव बनाया गया कि जिनके नाम उस पूरे दलाली के रैकेट में बार-बार आते हैं ऐसे कई अफसरों को उसी जगह पर जहां दलालों के इंटरसेक्शन में इसको दीजी सुबोज जैस्वाल जी ने विरोग किया और जब ये बातें नहीं मानी जा रही है और उनको वही पर कोस्टिंग दिया जा रहा है ये ध्यान में आया तो सुबोज जैस्वाल जी सेंटरल लेपूटेशन पर CISF में चले गए अभी तो रोकी जाती है और करवाई होती है तो आज की ये परिस्टिती हमको देखने को नहीं मिलती है और वो रिपोर्ट अभी भी सरकार के पास मौझूद है सरकार मुझे पता है उसको बाहर नहीं निकालेगी लेकिन मैं दावे के साथ और पुक्ता जानकरी के साथ कह सकता हूँ कि इस सरकार के पास इनवर्ड वो रिपोर्ट हुई है आज मैंने माननिय पवार साहिब की प्रेस कानफरंस भी देखी और इस सरकार को बचाने की जिम्मेदारी कि पवार साहिब ने अपने कंजे पर लिये इस सरकार को मेनिफेक्चर ही पवार साहब ने किया है और इसलिए वो यह मानते हैं कि उनके जिम्मेदारी है कि उनका जो प्रोड़क्ट है उसको वो सेवगार करे और इसलिए माननिय पवार साहब ने आज जो बाते अपने प्रेस में कही मुझे लगता है कि कुछ बाते महा भारत में नरोवा कुंजरोवा अश्वक्थामा मरे लेकिन हाती मरा या व्यक्ति मरा किस प्रकार से उन्होंने आधी बात के यह बात सही है कि वाजे इनको नियुक्त करने के लिए एपिलेट कमिटी ये परमविर सिंग इनकी अध्यक्ष्टा में ही थी नियम के उनुसार उनकी अध्यक्ष्टा में वो कमिटी होती है उस कमिटी ने दन्ने लिया लेकिन वो मिरणय लेने के बाद सबसे महत्वपुर्ण जगर वाजे को दी गई सारे महत्वपुर्ण केसेज वाजे इनको दिये गए क्या सरकार को यह पता नहीं था क्या मुख्यमंत्रिय और ग्रोमंत्रिस होये थे क्या उनको इसकी जानकारी नहीं थी यह बात सही है श्री परमवीन सिंग इनकी कमिटी ने वाज़े इनको रिंस्टे किया लेकिन उसके बाद पवार साब ने यह भी कह देना चाहिए कि मुख्यमंत्रिय और ग्रोमंत्रिय के इंस्ट्रक्शन पर किया उनके ही कहने पर उनको वह महतुप्रन जगाद दी गई और सारे केसिस जो उनके अक्तियार में नहीं भी आतें C.I.U. के अक्तियार में नहीं भी आतें वो सारे केसे सुनको दिये गए बिना आशिरवात के ये चीजे नहीं हो सकती और मैं तो पूछना चाहता हूँ कि सच्चिन वाजे ये कितने बाद गुरुह मंत्री के पास दिखे इसका भी कही न कही जवाब आना चाहिए तो इसलिए अपने उपर की बात टालने की बात ये जो पवार साब ने कही है मैं उससे सामत नहीं हूँ सरकार के आशिरवाद से वाजे उस जगह पर आये थे दूसरी बात मानिय पवार साब ने कही कि जूलियो रिबेरो जी ये इसकी जाच करे मैं सवाल पूछना चाहता हूँ जूलियो रिबेरो जी बहुत आधरणिय विक्तित हो है पुलिस मेहकमे में उनका नाम बड़ा है उनकी उमर भी काफी है अनुभो भी बड़ा है पर मैं सवाल पूछना चाहता हूँ कि वे तो कहते है कि इस पूरी घटना की जाच करे तो केवल परमविर सिंग की जाच करे या घटना के मुख्य किरदार महाराष्ट के गुरुह मंत्री की जाच करे अगर महाराथ्च के गुरुह मंत्री की जाच करना है तो क्या सरवीन गुरुह मंत्री की जाच एक रिटायर्ड 10 12 15 साल पहले 20 साल पहले इसे रिटायर हुए ऐसे डीजी कर सकते है क्या क्या वो authority उनके पास होती है क्या उनको मिल सकती है और अगर दी भी दी तो क्या वो कर पाएंगे क्या ऐसे दिश्पक्ष जाच हो पाएगी इसलिए मुझे लगता है विंडो ड्रेसिंग बंध होना चाहिए अगर पवार साब को लगता है क्योंकि पवार साब का पहला स्टेट्मेंट बहुत महत्वका था उन्होंने का यह बहुत गंभीर आरूप है अगर आरूप गंभीर है तो सबसे पहले ग्रह मंत्री को उनके पज से हटाया जाना चाहिए और उसके बाद इस प्रकार की जाच होने चाहिए हमारा तो कहना है वैसे तो जाच सेंटरल एजनसीज ने की जानी चाहिए लेकिन अगर आपको नहीं है विश्वास तो कोर्ट मॉनिटर कीजिए कोर्ट मॉनिटर इंक्वाइरी यह इसमें सुलूशन है जिसमें दूद का दूद पानी का पानी आएगा इसलिए भारतिय जनता पार्टी के ओर से हम ये मांग करते हैं कि गुरुह मंतरी जी का इस्तिफाल लेना चाहिए और जब तक वो नहीं लिया जाता भारतिय जनता पार्टी चुटनी बैठेगी है हमारे अद्ध्यक्षे चंतरकान दादा पाटिल इन्होंने आंदोलन के घोष्णा किया आज हमने आंदोलन किया है और ये जो वसूली सरकारी वसूली जो चल रही है इसके खिलाफ हम लोग आंदोलन करते रहेगा अध्यक्ति बाटिल आपके जो अध्यक्ति अध्यक्ति आपके जो प्रेश्पन प्रेश्पन फरांच गेत लिये जी तो फिर वाजे ने जो किया है वो शूसेना की स्क्रिप्ट है क्या देखे सवाल परंभिर सिंग के रिलाइबलेटी का नहीं है सवाल यह भी नहीं है कि वो क्या कह रहे हैं और क्या नहीं कह रहे हैं सवाल यह है एक सर्विंग डीजी रेंक ओफिसर अपने ग्रह मंत्री के खिलाफ SMS का या WhatsApp का Evidence जोड़ कर पैसे मांगने की बात करता है तो क्या हम उसको नजरन्दास कर देंगे क्या हम उसको छोड़ देंगे रिटार्ड ओफिसर नहीं है सर्विंग ओफिसर है DG rank ओफिसर है और इसलिए उनकी reliability के ओपर अलग question किसी को लगाना तो लगा सकता है पर क्या इससे ग्रोह मंत्री जी को reliability मिल जाएगी और मैं तो उसके आगे की बात कह रहा हूँ कि परमविर सिंग तो दूसरे आदमी है पहले आदमी तो सुबज जैस्वाल है जिनोंने official channel से अपना report दिया हुआ है त्याता निहाँ चा चौकशित समझे सर्गवण चा आड करता मास्टर रिस्पॉंसिबल आहे हे सुड़ूंद है बुची बुटता है डाइरेक्ट मास्टर वर तैन्से अधिकारी पुरावया सहीत आरोप करता है तैनी राजिना माद दिलास पाईज़े यह बाती का बार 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 बुदर इसकों चला रहा था ऐसे मिरी कहिंताई परफ देता है इसकों परफ देश्मुकिन का इस्तिफा आना चाहिए प्राइम रिस्पॉंसिबिलिटी जिनकी है वो इस्तिफा नहीं देंगे तो बाके लोगों से अपेप्षा क्या करें इसलिए हमारा कहना पहले पहले उनका इस्तिफा आना चाहिए तार तो बहुत जूडते हैं मैंने आज श्रीराश ठाकरे इनकी भी प्रेस कॉंफरंस देखी और उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से कहा कि अगर इसके ठीक से जाच कुई तो कई फटा के फूटेंगे साथी चीज़े तो मेरे पास नहीं होती है पर अगर सरकार उसके पर आक्ट नहीं करेगी तो डूनना भी पड़ेगा अगर परमधिर सिंह संगुशक्तिर करन यहार मी शंगुचक्नार नहीं की यहाँ अधी किती दिले आकिती दिले कौनी किती दिले अम्चा काण तर्गट लूपन होते है उसाब को है जब झाहए अधी एनग्यां वोज जासेऊ यहाँ एंधी और यहीं चाह जाया है अधीड लूपन होती बोल लूपनिंधिटो भड़े मारत बूघ काना नहीं तरू नहीं कि में भड़े होते цеाखे दिले बढल感 आर्यसा 힘anげ पहले जबताव है. आपमे खिन्तन यह संजय राुट से बनने के लख्षर को दोश रोच्छाड़ीन है. क्यों जबताव मतवां? जबताव नगी देँ है. कि नॉर्मली तो ऐसे केसेस में इंक्वाइरी सेंट्रल एजन्सी करती है किन्तु मुझे पक्का पता है कि मैं जब सेंट्रल एजन्सी की बात करूंगा तो उसके ओपर राजनीती लाही जाएगे और इसने मैंने का कि ये पोर्ट मॉनिटर होना चाहिए वोट शूड मॉनिटर होना चाहिए जब सेंट्रल एजन्सी करता के लिए तुमी जरब ट्रांस्पर कशी के लिए त्या ते मंटला है कि मभा ही केस जाली लिया या केस ची निश्पक्षत सावकशी जाली पाईजे उन नम ट्रांस्पर करतो है मगत्या च्वही तेछी करणे नमूत कर अलंपाई जेंती नोंके तैंसे इन्वॉल्मेंट ए है आए आने एन्वॉल्मेंट मुळे आँली तरन्डांस्पर करतो है राष्ठाकरेन नी जी मागणी केलिया है कि केंद्रानी हस्तक्षिप करावा ती मागणी योंक्यच आहे आणी मलास वट्टा कि आता एनाईची इंक्वारी चाले लिया है त्यात अनेक गुष्टी बाहर एतील पड़ ही खराए कि आता है जे प्रकरण बाहर आले लाहे या तही केंद्रा सरकार ने हस्तक्षिप केला पाई जे अच्छी बात है अभी सब्दूर इस सरकार के समाप्त हो चुकी है सब्दूर समाप्त हो चुकी है और अब जितने ज्यादा दिन इस प्रकार से यह सरकार के वल्ट टालने का काम करेगी विंडो ड्रेसिंग का काम करेगी और जिस प्रकार की घटना है घटरी है उनको दबाने का काम करेगी उतनी यह सरकार ज्यादा बदना बोगी चले ताइक अच्छी बाते देखिए अभी इस सरकार की क्रेडिबिलिटी समाथ पूचुप